शादीतों करना ज़ाइब बच्चे बच्ची बस खुंशुट लड़की की तलास है। हो फुर। स्ब्ड़ी हो गाए आप उसके लिए नerson को फोर सुने ऊहट। खुबसूरती का पैमाना क्या है आपका ओ क्या स्टैंडर्ड से खुबसूरती का पैमाना जो हमारी नजरों में चमका हुआ है मुलकों के इतिवार से पैमाना बदल सकता है लेकिन हमारे पास जो पैमाना खुबसूरती क्या है पहला पैमाना खुबसूरती का लड़की का गो और कुछ नहीं था उसमें कुछ में नहीं था और इतने बोलने के लिए था हाँ बस तो खुब सुद्धी क्या है गोरा होना अब उसमें प्लस और लग गया भी आजकल नए जमान में गोरे होने के साथ साथ स्लिम ट्रिम होना वेड जो है अंडर 50 होना एक्जेक बले तो प्र प्रिसाइस तो दो क्राइटेरिया एकदम कॉमन हो चुके बोरा होना और दूबला पदला होना तो ऐसे लोगों को मैं सजेशन देता हूं आप गलत जगा जा रहा है आपको लड़की नहीं चाहिए आपको ट्यूब लाइट चाहिए जितनी चमकदार बोले जितने वाइट चमकेंगी लोग भी तारीफ करेंगे इसलिए कि जो चीज मैनिफैक्चर होती है कंपणी में बनती है उसमें स्पेसिफिकेशन दाले जा सकते है यह चाहिए यह नहीं चाहिए जो चीज़े पैदा होती है बर्त लेती है वह चीजों में हमारा क्या था क्या हमसे पूछा जा आली फरिश्टे बोलते हैं मिक्स करने से बढ़नी अला नावास देता है मामला हो जाता है तो जिस चीज को बनाया जाता है उसमें स्पेसिफिकेशन होते है तो ने जो चीज़े पैदा होती नुशमें यह निहोता है खुब सुर्ती होना गोरापन होना यह कुंसी खुबस फिनिष हो गया काला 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 घूस इससे कुछ हो जादा नहीं इपने आतम दो ही शेड़ से मिलते हैं वेरियंट्स ऑब ब्लैक्स ऑवाइट्स अफ़ जो कलर में भी शेड़ काड लेंक घूमते हैं बच्ची देख लिए बदूबबज शेड़ काड की अरे आपकी वाइट में भी कलर शेड़ इस नहीं वह स्नुवाला ज्यादा हो जाता मिल्क चाहिए था मिल्की में थोड़ा नमक दिखता कलर में ये स्नुवाइट थोड़ा था थैक फटावा तो ये नहीं जंबता ओहो आचा बहुत गोरा हुना तो अगर कोड की मरीजा ला दे जो पूरी गोरी रहते हैं ने यह नहीं चलती। भी तो गोरी है नो… मसाला क्या है? तेरा मसाला क्या है? तीने सौन्छ क्या है? जिनकी ऐसी सोन्छ होती ही न, तो मैं उनको छैलेंज तो वेलेंज करते हूं है सेम कलर सेम चाल्ट इविए यह फैसी से में पूझाए जो दूझते थी आ पेदा करके बता हैं नहीं हो पता है पता चाल लड़का लगा तो इतना घुरा है कि जिसी को इन्तियाने गौगल लगाना पड़ा देखने से पहले लड़की तो आइसी मिल लगता है नसलों में नहीं आएंगी उबाद आ जाती है आती है बाई नभी एक रहा है एक वाक्या हुआ एक सहाभी को अलाद पैदा हुई और अलाद काली और माबाब बतला उनके ऐसाथ रंग कम माबाब दोरे तो उस सहाभी ने इल्जाम लगा दिया कि कहा मुझे तो शौ अलाद बूरे अलग ही होते में तो उस आदमी ने कहा चुके आरब बहुत अपने जानवरों की नसलों का इल्म रखते है इसका बेटा था किसका तो का अल्लाद के रसूल सेवन जनरेशन बैक साथ जनरेशन पहले एक काला हुट था तो साथ नसलों के बाद उसका अशर फ़र आता है तो अब बाप बी गो रहा है माँ गो यह बच्चे के रखते दादा टादा सगड दादा उसर आगी क्यार तहँरा चला गया थो होता है मां की नाक खड़ी चुनके लाइना अपने एकदम लड़की ऐसी चाहिए खड़ी नाक वाली बच्चे ऐसे होना विल्कुल अपनी नाक तो नाक रहना खांदान की ओ माशाला बेटे की नाक भी खड़ी अब बच्चे पूरे चाइनीज नाक दभी भी करते क्या इसलि का से बैटे से थाए लगए अ प्लव में आज की लिए चुनते हो किसी की बैटी में कल जमान आएगा तुम उस भुखाम पर होगे जहां वो बाप है और तुम्हारी बेटी उस मुकाम पे होंगी जाहिए और तुम्हारी बीवी है बहुती तब क्या करोंगे तब शायद अल्ला से माफियों ला गलत किया था लेकिन नहीं होंगा अभी कर लेना चाहिए है ना खुब सूर्थी का पैमाना जमीन जमाने से बदलता है क्या बता हूं मिसाल दूँ अगर आपको हमारी वीडियो को पाने करें हमारी यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाए हमसे दिगर सोचल मीडिया पर जोड़ने के लिए वीडियो में दिये गए आइडियो को सर्च करें जजाक अल्ला